प्यारे विद्यार्थियों, Communication के तीसरे लेक्चर में आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगे कि Communication, जो की अच्छा Communication है उसके रास्ते में क्या क्या मुश्कलें आती है प्यारे विद्यार्थियों, जो सबसे मुश्कल है, सबसे बड़ी मुश्कल है जो वो है भाशा भी है, जब तक कर दो व्यक्ति किसी एक भाशा को नहीं जानते तब तक उसमें अच्छा Communication नहीं हो सकता दो व्यक्तियों को एक भाशा को जानना आवशक है जैसे मैं आप से हिंदी में बाग कर रहा हूं तो हिंदी मेरी भाशा है तथा मैं यह समस्ता हूं कि भार देश की अबादी जो कि देड़ अर्ग से अधिक है हिंदी भाशा को जानते हैं तो जो समस्या बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों में आती है वो भाशा को लेके आती है वो काम तो करें इंडिया में और सब को चलाने इंग्लिश में तो कैसे अच्छा Communication होगा आफिस है ने कोई बात लिखके दी इंग्लिश में और उसका इंपलाईउस को समझ नहीं सकता तो उसका ओर्डर फोर्दो ही नहीं होगा तो यह सबसे बड़ी मुश्कल है तो ऐसी कंपनी को चाहिए कि अगर वो लोकल एरिया में काम करें हैं तो वहां की लोकल लेंग्वेज के साथ अपने आपको बदलें दूसरी बात जो कुमनीकीशन के रास्ते में आने वाली रुकावट है या मुश्कल है वो है जियोग्राफिकल जियोग्राफिकल का मतलब यह है कि एक इंडिया में दूसरा इंपलाई है फ्रांस में तीसरा इंपलाई है यूएस से में उन व्यक्तियों का अलग अलग कल्चर है उनकी सोच उनके सिस्टम अलग अलग है जब एक कमपनी में काम करें हैं तो हो सकता है कि उनके वह व्यूस आपस में मेर ना खाते हैं नहीं तो यह आपस मेर ने खायेंगे तो इसन यह है कि कम्मिकेशन नहीं वीस हो सकेगा तो ती से समस्या हर वह है एट्टिषण यदि दो हम लाइस या एक ऑफिसर या इंपलाइसन किई टू उस हमें इन में अपसी इंड्रीह बिश्कなた्र डेकर कुछ ना कुछ ना maior देख लेकर जो अच्छा नहीं होगा है उसका रिझनब यह यह है कि राक्ति कित्षा है तो इसका एक किक्षा है इसलों उस्ट क्लास को श्राज करें टार जो आपने शब्दों के तीर उस पड़े लिखे व्यक्ति की तरफ है के तो दोनों का आपसी ताज में तूट जाएगा उसमें सी अच्छा कम्निकेशन नहीं निकलेगा या तो पड़ा लिखा व्यक्ति जो कम पड़े लिखी व्यक्ति को सिखाए तो तो अच्छा चलेगा अदरवाइस नहीं और चोथा जो डिफिकल्टी आती है कम्मुनिकेशन में वो है कि लैक ओफ विल टू कम्मुनिकेट जैसे मैं आपको बताता हूँ कि जो ज़्यादा पड़ जाती है उसमें इगो भावना बढ़ जाती है वो कहते हैं मैं क्यों कम्मुनिकेट करूँ मान लोगे मैंने अपने इंप्रियस को सिखाना है और मैं क्यों सिखाऊँ वो तो कलर्क है तो कलर्क ही रहे ओफिसर बनने की कोशिश मत करे यह यह लैक ओफ विल टो कम्मुनिकेट है अरे ज्ञान देने से ज्ञान बढ़ जाता है अब मैं अपनी बात कहूं मैं क्यों पढ़ा रहा हूं वाई आइम टीचिंग टू यू तो सीदी सी बात है कि I am willing to communicate to you कि ग्यान देने से जो मेरा ग्यान है वो बढ़ जाता है इसलिए मैं आपको शिक्षा दे रहा हूं तो यह रिजन है ऐसे जो छोटा है जिसकी एडिकेशन कम है वो सोचता है कि मुझमें तो confidence ही नहीं है क्या जो मैं बात कहूंगा ओफिसर को अच्छी लगेगी तो यह कमी है उसमें confidence कमी हो सकता है उसमें अच्छी thoughts हो हो सकता है उसमें अच्छी ideas हो पर weakness of confidence वो अपना communication officer को दे नहीं सकतेगा नहीं दे सकतेगा तो company को loss हो जाएगा तो यह मुश्कल है language की मुश्कल हो सकती है geographical मुश्कल हो सकती है education की मुश्कल हो सकती है और willpower की मुश्कल हो सकती है तो आगे के lecture में हम आपको समझाएंगे कैसे इन मुश्कलाओं को और ठी करना है ओके